चलिए बनाते पेरी-पेरी पास्ता एक पैन में बटा गरम करूँगी, उसमें अट करूँगी अनियन क्यूपस और कलर्ड कैपसिकम के क्यूपस और उसे एक मिल्ट के लिए सौते करूँगी साथ में आट करूँगी mixed herbs, chili flakes और taste के लिए नमक डालके इसे mix करके side में रख दूँगी अब दूसरे pan में बटा गरम करके उसमें मैदा डालके इसे 1 minute के लिए पका लूँगी अब इसमें दूट डालके इसे गाड़ा होने तक 2-3 minute के लिए cook करें उसमें आट करूँगी peri-peri masala, grate के होगा cheese, नमक और fresh cream डालके इन सबको अच्छे से mix कर लिए अब इसमें डालूँगी sautay के हुए vegetables और boiled के होगा pasta डालके इसे अच्छे से mix कर लूँगी पास्ता और vegetable sauce के साथ अच्छे से mix हो गए है फाइनली इसके उपर diced mozzarella cheese और थोड़ी से mixed herbs को गानिश करके इस peri-peri pasta को गर्मा गरम सर्फ करें यह recipe को आप जरूर बनाए आपके friends और family के साथ enjoy करें to save and share this recipe and don't forget to follow our page